Diesel और petrol के दाम बढ़ने के बाद क्या क्या परेशानी आ रही है आप लोगों को?
सर हम लोग तो बहुत परेशानी आ रहे हैं। एक तो, तो लॉकडाउन टूटा है, पब्लिक घर से बाहर निकल नहीं रहे, बहुत कम निकल रहे हैं, और ऊपर से हम लोग तो नून रोटी खाना भी मुश्किल पड़ रहा है इस टाइम। सर हम लोगों का गाड़ी चलाना भी मुश्किल पड़ रहा है, रोटी तक नहीं निकल पा रहा है दाम। सौ डेढ़ सौ रुपया पूरे दिन में कमाना मुश्किल पड़ रहे हैं।
बहुत महंगाई तो हो रही है सर, पैसेंजर नहीं हो पाती है, पैसेंजर का भाड़ा ज़्यादा मांग मांगते हैं तो उससे भी दिक्कत होती है।
भाड़ा भी ज़्यादा देने में ऐतराज़ करती है जनता, है ना?
जी जी।
कच्चे तेल की कीमत भी डाउन है, बट हमारे देश में एक्साइज ड्यूटी वगैरह ज़्यादा है। कहीं ना कहीं किसी चीज़ को भरपाई हो रही है ना।
परेशान परेशानी काफ़ी बढ़ रही होगी, है ना?
परेशानी तो है, मिडिल क्लास लोगों के लिए तो है ही परेशानी।
तेरह पी एम ए है, हाँ उसका काम है खाली फेंकना। हाँ यही दो हज़ार चौदह में बोला था कि तीस रुपया चालीस रुपया petrol हो हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी petrol का दाम जितना गिरा हुआ उस हिसाब से अभी देश में petrol का दाम चालीस रुपया के लगभग होना चाहिए।
आ, हम लोगों के लिए काफ़ी कष्टप्रद है। अभी अभी चूँकि मैंने कोरियर करने के लिए मैं गया था तो जहाँ तीन सौ रुपया लग रहा था वहाँ भी आठ सौ रुपया उन्होंने बताया कि चार्ज लग जाएगा।
हाँ,
तो ये सीधा सीधा भार आम आदमी के ऊपर आ रहा है।
किसान को तो सबसे ज़्यादा जो petrol और डीजल में, ये डीजल हमेशा तीस रुपया या पच्चीस रुपया petrol से कम होता था। ये देखिए कि डीजल का दाम petrol से भी आगे हो गया है। अभी किसानों का भी खेती में सबसे ज़्यादा डीजल का उपयोग वो करते हैं।
डीजल और petrol के बढ़ते दाम को लेकर जनता काफ़ी परेशान है। जिस तरह से डीजल और petrol के जो दाम है वो आसमान छू रहे हैं, ऐसे में जनता क्या सोचती है? जिस तरह से सरकार से उनकी उम्मीदें थी, सरकार उस उम्मीदों पे कितना खरा उतरी है, जिस तरह से महंगाई बढ़ रहे हैं, इस पे जनता क्या सोचती है, यही जानने के लिए आज हम पटना की सड़कों पे निकल चुके हैं और फिलहाल हम एक निजी petrol पंप पे मौजूद है। आज यहीं की जनता से जानते हैं वो क्या सोचते हैं। हमारे साथ कुछ लोग हैं, उनसे हम बात करेंगे। आ, क्या नाम हुआ सर आपका?
ज्ञानदीप।
हाँ सर, ये बताइए, जिस तरह से petrol और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, कैसे देख रहे हैं इस चीज़ को?
फंड की कमी है, सरकार को सरकार को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा ना।
लगातार बढ़ रहा है, क्या सरकार से आ, जो उम्मीदें थी सरकार क्या उस पर खरी उतर रही है?
नहीं, कीमतें बढ़नी नहीं चाहिए। अभी कच्चे तेल की कीमत भी डाउन है, बट हमारे देश में एक्साइज ड्यूटी वगैरह ज़्यादा है। कहीं ना कहीं किसी चीज़ को भरपाई हो रही है ना।
परेशान परेशानी काफ़ी बढ़ रही होगी, है ना?
परेशानी तो है, मिडिल क्लास लोगों के लिए तो है ही परेशानी।
ना चाह के भी petrol भराना ही है काम करने के लिए,
नहीं, अब काम करना है तो petrol तो भराना ही है। मूल जो भी मूलभूत आवश्यकताएं उसको तो पूरा करना ही होगा।
इसके बिना काम भी नहीं होगा। चलिए, मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए petrol तो भराना ही होगा, लेकिन फिर भी मजबूरन जनता का कहना है कि हमें petrol भराना ही पड़ा। कुछ और भी लोग हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। सर, क्या नाम हुआ आपका?
संजीव कुमार यादव।
आ, यादव जी, ये बताइए, जिस तरह से डीजल और petrol के दाम बढ़ रहे हैं उसको कैसे देख रहे हैं आप?
कैसे देखेंगे, वो लुटेरा पी एम ए है, हाँ उसका काम है खाली फेंकना। हाँ यही दो हज़ार चौदह में बोला था कि तीस रुपया चालीस रुपया petrol हो हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी petrol का दाम जितना गिरा हुआ उस हिसाब से अभी देश में petrol का दाम चालीस रुपया के लगभग होना चाहिए। लेकिन इनका काम ही क्या है कि जनता को लूटो और बिजनेसमैन को, पूंजीपतियों को अमीर बना दो।
जो उम्मीदें थी आपको, जिस तरह से आपने चुना था, क्या उस पर सरकार खरी उतरी है?
बस नहीं खरी उतरी है। ये देश के सबसे बड़ा रोजगार देना चाहिए। ये खाली मुसलमान और भारत पाकिस्तान और मुसलमान यही करके लोगों को गुमराह कर, करने वाली ये सरकार है। इससे अच्छा मनमोहन सिंह थे, वे बोलते नहीं थे, वो काम करते थे। और ये सिर्फ बोलते हैं और काम करना तो इनको आता ही नहीं है।
ना चाह कर भी डेली यूज में आपको petrol लेना ही है, काम करना ही है।
हाँ लेना ही है, काम करना ही है।
सरकार को क्या करना चाहिए?
सरकार को क्या करना चाहिए, इसको
लेकिन लगातार वृद्धि हो रही है petrol और डीजल के दाम, किसानों को भी काफी परेशानी है।
लगातार हो, हो ही रहा है। किसान को तो सबसे ज़्यादा जो petrol और डीजल में, ये डीजल हमेशा तीस रुपया या पच्चीस रुपया petrol से कम होता था। ये देखिए कि डीजल का दाम petrol से भी आगे हो गया है। अभी किसानों को भी खेती में सबसे ज़्यादा डीजल का उपयोग वो करते हैं, अभी उनको सबसे ज़्यादा।
देखिए, जनता में नाराजगी देखने को मिल रही है सरकार के प्रति, जिस तरह से डीजल और petrol के दाम बढ़ रहे हैं इसको लेकर काफी नाराजगी है। क्या नाम हुआ आपका?
शोएब।
सौरभ। सौरभ जी, ये बताइए, petrol और डीजल के जो दाम बढ़ रहे हैं लगातार, कैसे देख रहे हैं इस चीज को आप?
भाई इतना ज़्यादा महंगाई हो गया है, हम लोग को तो अभी सौ सौ रुपया का petrol, एक सौ दस रुपया का petrol लेना पड़ रहा है।
कितने का petrol ले रहे हैं? काफी कम मिल रहा भी होगा पहले के मुकाबले, माइलेज की भी समस्या है।
पहले तो माइलेज का अब मैंने सौ रुपया में तीन दो दिन ऑफिस जाते जा पा रहे हैं अभी।
क्या करते हैं आप?
पहले अरे ऐसी मॉल में।
अच्छा अच्छा, आप बताइए, सरकार जिस तरह से आपकी उम्मीदें थी सरकार से, खरी उतरी है सरकार?
भाई अब इसके लिए लेके पूरे सरकार को तो क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हैं, फिर भी थोड़ा और कम करना चाहिए, कोशिश करना चाहिए।
कोशिश करना चाहिए। चलिए, कोशिश करना चाहिए सरकार को कि कम करने की, क्योंकि लगातार जो है डीजल और petrol के जो दाम है और वो बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे में लोगों की जो परेशानियां हैं वो भी काफ़ी बढ़ते चली जा रही हैं। हम कुछ और भी लोग हैं उनसे भी बात करेंगे। सर, क्या नाम हुआ आपका?
उपेंद्र कुमार।
उपेंद्र जी, ये बताइए, कितने का petrol लिए हैं?
अभी तो ले रहा हूँ, दाम सुना है बढ़ गया है।
बढ़ गया, कैसे देख रहे हैं इस चीज़ को?
हाँ, ये उचित नहीं है आम जनता के लिए।
लगातार petrol और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं।
जी हाँ, लगातार दाम तो लगातार ही petrol का बढ़ रहा है, डीजल का भी सुना है बढ़ गया है।
हाँ हाँ,
ऐसी स्थिति में इससे रिलेटेड जितने चीज़ें हैं सब दाम बढ़ जाएंगे और आ, हम लोगों के लिए काफ़ी कष्टप्रद है। अभी अभी चूँकि मैंने कोरियर करने के लिए मैं गया था तो जहाँ तीन सौ रुपया लग रहा था वहाँ भी आठ सौ रुपया उन्होंने बताया कि चार्ज लग जाएगा।
हाँ,
तो ये सीधा सीधा भार आम आदमी के ऊपर आ रहा है।
महंगाई भी बढ़ते चली जा रही है।
महंगाई, हाँ, महंगाई खाने पीने की भी चीज़ें वैसी बढ़ रही हैं,
सवाल ये है कि जिस चीज़ को लेकर आपने सरकार को चुना था, उस जो आपकी उम्मीदें थी उस पर सरकार खरी उतरी है?
नहीं उस पर खरी नहीं उतर पा रही है। और भी चीज़ों पर ठीक ठाक है, लेकिन जो महंगाई होनी चाहिए उस पर पूरी तरीके से कंट्रोल सरकार नहीं कर पा रही है, असमर्थ है
महंगाई दूर जाने का नाम नहीं ले रही है, जो दाम है वो भी बढ़ते चले जा रहे हैं ना।
जी। इससे संबंधित जितनी चीज़ें ट्रांसपोर्ट से जो जुड़ी चीज़ें हैं वो तो स्वाभाविक रूप से महंगी हो जाएंगी ना, ये तो सामान्य सी बात है।
नाराजगी है,
नाराज़गी है और बड़ा ही असंतुष्ट है, ऐसी महंगाई नहीं होनी चाहिए खाने पीने वाली चीज़ों में लेते हुए। और petrol तो आज के डेट में बहुत आम आम चीज़ें हैं, ऑफिस जाना है कहीं भी जाना है तो दरकार पड़ रहा है और ये बहुत महंगा है जी।
इसके बिना काम चलेगा भी नहीं petrol.
नहीं, बहुत मुश्किल है।
चलिए, बहुत मुश्किल है, ना चाह कर भी petrol और डीजल अब भराना ही पड़ेगा, क्योंकि हर दिन की जो यूजेज है उसके लिए petrol चाहिए ही चाहिए। क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम अभिषेक कुमार हुआ।
अभिषेक जी petrol लेने आए हैं, कितने का petrol लिए हैं आप?
जी। अभी दो सौ रुपये का लिया हूँ।
आ, रेट काफ़ी बढ़ा है, कैसे देख रहे हैं इस चीज़ को?
रेट जी। महंगाई दिन पे दिन ये petrol का बढ़ ही रहा है तो अभी तो हम पढ़ते हैं।
आ, क्या करते हैं वैसे आप? पढ़ाई करते हैं, कोचिंग, कॉलेज या जहाँ भी जाने के लिए आपको petrol की आवश्यकता पड़ती होगी।
जी जी।
जिस तरह से दाम बढ़ रहे हैं, इस चीज़ को बताइए, जो उम्मीदें आपकी सरकार से थी उस पर सरकार खरी उतरी है?
जी एकदम नहीं।
एकदम नहीं, महंगाई बढ़ते ही चला जा रहा है।
महंगाई दिन पे दिन और बढ़ ही रहा है।
किस तरह की परेशानियां होती हैं आप?
बहुत तरह की है।
डीजल और petrol के दाम बढ़ने के बाद क्या क्या परेशानियां आ रही हैं आप लोगों को?
सर हम लोग तो बहुत परेशानी आ रहे हैं। एक तो, तो लॉकडाउन टूटा है, पब्लिक घर से बाहर निकल नहीं रहे, बहुत कम निकल रहे हैं, और ऊपर से हम लोग तो नून रोटी खाना भी मुश्किल पड़ रहा है इस टाइम। सवारी बहुत कम मिल रहे हैं, क्या करें,
किराया ज़्यादा मांगते होंगे तो उसमें भी एतराज़ करती होगी जन।
उसमें पब्लिक कोई देना नहीं चाह रहे हैं, ऊपर से दो बात भी और कह जाते हैं। क्या करें, गरीबी है तो किसी तरह झेल रहे हैं।
अच्छा, महंगाई को कैसे देख रहे हैं, क्या महंगाई बढ़ गई है पूरी तरह से?
महंगाई तो थोड़ा बहुत के फ़र्क पड़े, कोई खास नहीं पड़े हैं, लेकिन वही एक दो रुपया का फ़र्क पड़े हैं।
लेकिन मेन प्रॉब्लम हो रहा है डीजल और petrol को लेकर,
हाँ जी सर, हम लोगों का गाड़ी चलाना भी मुश्किल पड़ रहा है, रोटी तक नहीं निकल पा रहा है दाम।
और रोटी तक नहीं निकल पा रहा है आप लोगों का। अच्छा, ये बताइए, जो उम्मीदें थी सरकार से आपकी, जिस चीज़ को लेकर आपने उन्हें चुना था, क्या उस उम्मीद पे खरी उतर रही है सरकार?
हाँ जी सर, अभी तो फ़िलहाल नहीं उतर रहे हैं सर हम लोग के लिए, कि हम लोग के लिए बहुत दिक्कत आ रहे हैं गाड़ी चलाने में, बहुत मुश्किल पड़ रहा है।
बहुत परेशानी है, घर चलाना भी मुश्किल हो जा रहा है।
अभी सौ डेढ़ सौ रुपया पूरे दिन में कमाना मुश्किल पड़ रहे हैं।
पिंटू जी, आपकी जो ऑटो है वो किस चीज़ से चलती है, डीजल या petrol?
डीजल petrol से चलती है।
petrol से। ये बताइए, जिस तरह से दाम बढ़ रहे हैं डीजल और petrol के, कैसे देख रहे हैं इस चीज़ को?
बहुत महंगाई तो हो रही है सर, पैसेंजर नहीं हो पाती है, पैसेंजर का भाड़ा ज़्यादा मांग मांगते हैं तो उससे भी दिक्कत होती है।
भाड़ा भी ज़्यादा देने में ऐतराज़ करती है जनता, है ना?
जी। जी।
तो काफ़ी परेशानी हो रही होगी।
बहुत काफ़ी परेशानी।
ये बताइए, जो उम्मीदें थी आपकी सरकार से, जिस चीज़ को लेकर आपने चुना था, क्या आपकी उम्मीदों पर सरकार खरा उतर रही है?
बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं। परेशानियां काफ़ी ज़्यादा आती,
काफ़ी बहुत ज़्यादा हो गई है सर।
आ, किराए भी उतने नहीं मिल पाते हैं और लगातार बढ़ रही है, है ना?
एक तो लगातार चौदह दिन से डेली बढ़ ही रही है कुछ ना कुछ।
चलिए, लगातार बढ़ रही है, इससे काफ़ी परेशान है। पैसेंजर जो आते हैं वो उतना किराया भी नहीं दे पाते हैं। लेकिन काम करना है तो petrol और डीजल तो लेना ही होगा। हालांकि जनता के बीच काफ़ी नाराजगी है सरकार को लेकर। उनका साफ कहना है कि जो महंगाई है वो दिन पे दिन बढ़ते चली जा रही है। सरकार से जो हमारी उम्मीदें थी, सरकार उस उम्मीदों पे बिल्कुल भी खरी नहीं उतरी है। ऐसा ही तमाम अपडेट्स आपको HS bihar देते रहेगा। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।